हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं कचरी की सब्ज़ी और kachri ki kadhi. बरसात के मौसम में जैसा कि पहले के, के पहले ही बता चुकी हूँ कि कचरी को कई सब्जियों में मिला के बना सकते हैं और कचरी डालने से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत कई गुना बढ़ जाता है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ kachri ki kadhi और kachri ki chutney. सबसे पहले मैंने ले ली है आठ दस कचरी और चटनी और उसके लिए मैं इनको पहले छील लूँगी कचरियों को। तो ये बात ध्यान रखना है कि कचरियाँ थोड़ी टाइट ही हों, नरम नहीं हो, तो छीलने में दिक्कत होगी अगर नरम होंगी तो। तो इसका छिलका आराम से उतर जाता है। तो ये एक दो कचरी मैं आपको छील के बता रही हूँ, बिल्कुल आराम से उतर जाता है। छिलके सहित भी बना सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा टाइम लगता है। ले तो मैं अपनी कचरी को छील के और फिर बनाऊंगी। तो मैंने लिए आठ दस कचरी, तो इनमें से कुछ तो मैंने चटनी के लिए रखी हैं और कुछ कढ़ी के लिए। तो सबसे पहले इनमें सारी कचरियों को छील लूँगी। इनका छिलका आराम से उतर जाता है, ज़्यादा टाइट नहीं होता। और छिलका उतरने के बाद कचरी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है। जैसे हमारे प्याज होती है ना, प्याज से भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है। इसको गलने में फिर टाइम नहीं लगता। इस तरीके से मैं सारी कचरियों को छील के और फिर चटनी की तैयारी करूँगी। सबसे पहले मैं बनाऊँगी चटनी कचरी की। मेरे परिवार में चार ही सदस्य हैं और हमारी सब्ज़ी कम ही लगती है, इसलिए मैंने थोड़ी सी ली है। तो आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। तीन चार कचरी लेके काट के मैं मिक्सी के जार में डाल लूँगी। और फिर बा इसमें आ, मैंने कुछ मिर्चें, जो आठ दस मिर्चें मैंने पानी में भिगो के पहले रख दी थी, जो सूखी मिर्च सूखी हुई मिर्च थी लाल, उनको पहले पानी में भिगो के रख दिया है। और ये आठ दस कलियां हैं लहसुन की, इसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। कुछ सूखा धनिया भी डाल देंगे। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे आप पूड़ियों के साथ, पराठे के साथ कभी भी अपने नाश्ते में खाइए। दिन में कभी बीच में भूख लग जाए तो खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। अब चूँकि मैं गांव से हूँ तो गांव में छाछ दही तो होता ही, इसके साथ कभी खा के देखिएगा आप, बाकी सारी सब्जियों को भूल जाएंगे, चटनी खाएंगे तो। ये मैं थोड़ा सा धनिया ले रही हूँ।
अब इसको एक बात और, कचरी पहले से ही खट्टी होती है तो छाछ आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो पानी से भी बना सकते हैं। लेकिन हम अधिकतर चटनी छाछ में ही बनाते हैं, लेकिन ये छाछ थोड़ी खट्टी नहीं है, थोड़ी फीकी है, इसलिए मैंने छाछ डाला है। आप पानी से भी बना सकते हैं, पानी डाल के। मेरी मिक्सी में ये सारी चटनी पिस गई है। अब मैं इसमें छोंक लगा दूँगी। मैंने डेढ़ दो चम्मच छोटे वाले तेल के ले लिए हैं, इसमें थोड़ा जीरा डाल दूँगी। इस चटनी को बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, ये एक दो मिनट में, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम लगता नहीं है। तड़का दिया और एक दो मिनट पकाया और पक जाता है, पक जाती है। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है, तेज़ नहीं रखना है। मीडियम आंच पे जीरा पकाने के बाद मैं इसमें चटनी डाल दूँगी और थोड़ी देर में हमारी चटनी बन जाती है, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम लगता नहीं है, बस इसको पकाना ही होता है थोड़ा। बरसात के मौसम में कचरी बहुत ज़्यादा मिल जाती है आराम से ना, हर जगह मिलती है। तो इसकी आप चटनी बनाइए, सब्जी बनाइए, ग्वार की फली के साथ इसकी सब्जी बनाइए, बहुत टेस्टी बनती है। और क्योंकि ये सीजनल है, बरसात में ही आती है, तो आप इसको सुखा के स्टोर भी कर सकते हैं। कचरी का अचार भी डलता है जो बहुत टेस्टी, पूरे साल भर चला सक चला सकते हैं आप उसको। और ये वैसे भी पेट के दर्द में कई चीज़ों में कचरी काम आती है, तो ये बहुत हेल्दी भी रहती है। देखिए ये हो गई मेरी चटनी, ज़्यादा टाइम लगता नहीं है इसमें, जब जब तैयार हो गई है। अब चटनी मेरी तैयार हो गई है, अब मैं कढ़ी की तैयारी करूँगी। एक मैंने भगोनी चढ़ा दी इधर। इसमें तेल हम कम खाते हैं, इसलिए अपने हिसाब से तेल डालना। मैंने इसमें कुछ दाने राई के डाल दिए हैं। राई का कम ही डालते हैं क्योंकि हमारे बच्चे खाते नहीं हैं। जीरा मैं डालती नहीं हूँ कुछ चीज़ों में, जैसे कढ़ी हुई, दाल हुई, इनमें मैं जीरे का तड़का नहीं लगाती, इसलिए इसमें नहीं डाला है। इसमें मैंने दो लाल मिर्च डाल दिए, चार पांच कड़ी पत्ते डाल दिए हैं और इनको थोड़ा भूनूंगी। मेरे को कमेंट पढ़ना और पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, तो कृपया करना मेरे चैनल देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो कमेंट ज़रूर करें। अगर आपको कोई नई रेसिपी सीखनी है तो आप उनके बारे में बताइए। और कचरी की अगर अचार या कुछ भी अगर आपको सीखना है तो बताइए, मैं वो वही रेसिपीज़ डालूँगी मैं इसमें। उधर मेरा छोंक तैयार हो रहा है और मैं यहाँ घोल तैयार कर रही हूँ। मैंने दो चम्मच ले लिए हैं, खाने वाले छोटे चम्मच बेसन के। और इसी में मैं सारा मसाला सूखा जो डालना होता है वो डाल दूँगी।
उधर मेरी प्याज भून रही है। इसमें हल्दी, धनिया पाउडर, नमक, मिर्च ये इसी में डाल दूँगी। मैं अलग से घोल तैयार करके नहीं करती, मैं इसी में मिला दूँगी, सारा मिल जाएगा। और जब प्याज भुन जाए ना, ब्राउन ब्राउन होने लगे, ज़्यादा नहीं पकाना उसको, बस थोड़ा कलर चेंज हो जाए, उस समय जो कचरियाँ हमने बचा के रखी थी उनको बारीक बारीक काट के और उसको डाल देंगे। उनको भी थोड़ा भूनना है, वो जल्दी गल जाएँगी वैसे, उनको भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। प्याज मेरी लगभग भुन गई हैं और इसमें मैं वो कचरियाँ जो काट के रखी हुई थी वो डाल दूँगी और उनको धीरे धीरे करके भूनूँगी। आंच को मीडियम ही करके रखना है, तेज़ नहीं करना है, नहीं तो मसाला जल जाएगा। और कचरी भी हमारी जल्दी गल जाती है तो इनको थोड़ा भून लूँगी। और ये मैंने सारे छाछ में सारे मसाले डाल दिए हैं, अब मैं घोल इनका घोल तैयार कर लूँगी। ये देखिए, मेरी कचरी लगभग भुन गई हैं। अब मैंने छाछ में जो बेसन और सारे मसाले घोल के रखे हुए थे वो इसमें डाल दूँगी। आँच को बिल्कुल ही मीडियम करके रखना है, नहीं तो हमारी छाछ फट जाएगी। और इसको डाल, डालते हुए लगातार चलाते रहना है, इसको बीच में छोड़ना नहीं है। जब तक चलाते रहना है, जब तक कि एक उबाल न आने लगे। और आँच को थोड़ा कमी करके रखना है, तेज़ नहीं करना है बिल्कुल भी, लगातार चलाते हुए रहना है। और जब इसमें उबाल आने लगे ना, फिर छोड़ सकते हैं। कम से कम पाँच छः उबाल आएँगे, तब हमारी कढ़ी अपने आप बन के तैयार हो जाएगी। ये देखिए, लगभग कढ़ी बनकर तैयार हो गई है। मैं इसमें पाँच छः उबाल आ गए हैं। जब हमारी कढ़ी बन जाए तो उसमें थोड़ा सा सू, सूखी कसूरी मेथी होती है ना, वो डाल दीजिए, कढ़ी का टेस्ट ही दोगुना हो जाएगा। मैंने कढ़ी के, कढ़ी में मैंने कसूरी मेथी डाल दी है इसको मिला के। और इसी समय मैं अब ढक्कन, इसमें ढक्कन लगा के रख दूँगी, तो इसमें खुशबू बहुत अच्छी हो जाएगी। कढ़ी मेरी बनकर तैयार हो गई है। अब इसको आप पूरी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं, रोटियों के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है। और मेरी कढ़ी बनकर तैयार है और मैं आज बना रही हूँ बच्चों के लिए पराठे। ये देखिए, कढ़ी देख के तो वैसे भी भूख अपने आप ही लगने लग जाती है, मन अच्छा हो जाता है कढ़ी खा के। आपको भी अगर कढ़ी अच्छी लगती है तो कृपया कमेंट ज़रूर करें, कौन सी सब्ज़ी आपको ज़्यादा अच्छी लगती है। जैसे मुझे तो कढ़ी अच्छी लगती है, कढ़ी और चटनी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आज तो वो कई रोटी, एक दो रोटी फालतू खाने वाली हूँ।
और आपको कौन सी सब्ज़ी अच्छी लगती है? सबसे ज़्यादा कौन सी अच्छी लगती है वो बताना। इधर मेरे पराठे बन रहे हैं। पराठों के साथ कढ़ी बहुत ही अच्छी लगती है। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर, ज़रूर करना। आपका एक एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत कीमती है। जब कमेंट ज़रूर करना। और कमेंट करेंगे तो आपके एक एक कमेंट भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उनसे मेरे को इंस्पिरेशन मिलती रहेगी। और आपको कौन सी चीज़ें अच्छी लगती है, कौन सी बनवाना चाहते ये भी लिख के बताएँ। और तो बच्चे भी खुश हो जाएँगे, देखते खुश हो जाएँगे, चटनी और कढ़ी बन गई और साथ में पराठे क्या कहने। पराठे मेरे सिक के तैयार। अब मैं एक प्लेट में डाल दूँगी इनको। आप भी ज़रूर ज़रूर ट्राई करना। कढ़ी कैसी लगी ये ज़रूर बताना मेरे को, क्योंकि बाकी और कढ़ियाँ तो बनती हैं, लेकिन kachri ki kadhi कम ही बनाते हैं लोग, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो एक बार ट्राई करना और फिर बताना कैसे बनी। ये देखिए मेरा लगभग सारा चीज़ें तैयार हैं, मेरी थाली हो तैयार हो गई है। कैसी लगी आपको बताना। ये देखिए, कमेंट करना।